सही सवाल है कि मैं जॉब पे जा रहा हूँ और उस समय के दौरान मैं नहीं सेशन अटेंड करना पॉसिबल मेरे लिए और मन बहुत है करने का तो मेरे ख्याल से इसको कुछ रिपले कर देंगे कोई समभावना ऐसी होगी कि वो सेशन्स जो है जो उनका common comfortable time हो उस समय पे रिपले हो जाएंगे पर ऐसा ना हो कि इतना odd time हो कि उस समय पर अचारयाज जो हैं वो तुरंत उनके उनको support ना कर सकें तो इसका मेरे ख्याल से एक ऐसा किया जा सकता है कि ये जो मैं live session करूंगा उसकी recording तो होगी ही तो उस recording को जो सुविदा हो उस समय पे एक access दिया जा सकता है कि वो फिर से सुन ले तो ये recordings हम 24 घंटे के लिए available कर सकते हैं कुछ ऐसा system ये technology वाले लोग बना लेंगे और वो बिल्कुल उस समय replay करे और फिर जैसे कुछ लोग शायद US से कह रही हैं ये बात तो हम उनके time के हिसाब से उसको replay कर देंगे और जो US के अपने अचारेज हैं वो उनको practical करने में मदद कर देंगे कुछ लोग शायद New Zealand या Australia वाले हैं उनके साथ भी कुछ ऐसी विवस्ता हो जाएगी सिंगापूर में अपने बहुत ही अच्छे इंट्यूटिव अचारे हैं वो उनकी मदद कर देंगे UK में निदर्स लैंड में जर्मनी में जहां जहां अपने लोग है मेरे ख्याल से ये कोई ऐसा विशे आड़े नहीं आएगा मुझे नहीं देता है देखिए ऐसा है कि जो तो ये कोई फीस वगरा देने का प्रोसेस रहता है अब चूंकि वो आनलाइन है तो वो बैंक की तरफ से कुछ होता है कि भाई इमेल पर ही जाना चाहिए तो वो उस तरीके से वेवस्ता है और टेलिग्राम पर मैं इमेल वाला नहीं हूँ मुझे इमेल इतना नहीं है मैं आप यूज़ टू इमेल मैं टेलिग्राम पर खोद ही मोनीटर भी करना चाहता हूँ और मुझे जो मैसेजिस देने हैं प्री प्रेपरिशन के मैसेजिस देने हैं वो हम अभी कल से कल मेरे क्याल से एक तारीफ हो जाएगी तो वो हम मैसेजिस देने शुरू करदेंगे और सबसे पहली बात तो यह है कि अपने और अपने जानकारों के धरगढरों के नक्शों को तयार रכे सबसे पहली चीज तो यह है, फोड़ा सा समय तै कर ले, कि भाई मैं दो घंटे रोज लर्निंग के लिए दूगा, और इसके इलावा मैं कुछ लेसंस भेज रहा हूं, वो लेसंस को रट लेना है, क्योंकि वो बेसिक्स है, सोला जोन है, अब तो सबको पता ही है, तो सोला जो के गुनदर्म क्या है, प्रतेक जोन का फिक्स डेलिमेंट क्या है, पंच ततवों के समीकरन क्या है, मैं और भी कुछ जो चीजों की जानकारी है, वो हम शेयर करेंगे, टेलिग्राम ग्रूप में, बाकि लोग एक मनस प्रपेर हो जागे, दे वन, कोई टॉपिक करेंगे, कोई भी एक टॉपिक है, जैसे मन को शांती कैसे मिले, मन को मॉटिवेशन कैसे मिले, क्या वास्तू से मॉटिवेशन मिल सकती है, अब वास्तू का मॉटिवेशन से क्या लेना देना, पर अंग्रेजी का शब्द है न तो वास्तू से क्या लेना देना, और हमारे यहां तो सदियों से मंदिर बनाए ही इसलिए जाते थे कि आप अगर वहां चले जाएं दो मिनट के लिए भी तो ऐसी प्रेरना अंदर से आती थी क्या वही कुछ उप्चार घर में किये जा सकते हैं कि मन में हमेशा एक प्रेरना बनी रहे सेल्फ कॉंफिडेंस बना रहे स्पश्टता रहे विचारों की तो मन की शांती से मन की स्पश्टता से हम लोग शुरुआत करेंगे और धीरे धीरे एक एक टॉपिक को हम लेकर आगे बढ़ते चले जाएंगे सारे के सारे पक्ष जितने भी हैं भाई सबंधों का विशे है सबंधों के बारे में क्या किया जा सकता है पर पहले देखेंगे कुछ करने की जरूरत है भी या नहीं पता चला उपचार कर दिया उसी सबंध खराब होगे क्योंकि पहले तो अच्छे थी अब उपचार कर द कि परते एक घर को सुरक्षित कैसे रखना है, कैसे वहाँ पर सहर्थीक रहे, उस सारे टॉपिक हम इन 16 दिनों में पूरे करवा देंगे. बिल्कुल बिल्कुल हमारा एक पूरे दिन का सेशन है इस बात पर, how to improvise studies, कैसे वो retain करें, उनका focus कैसे बना रहे, किस प्रकार से उनकी पढ़ाई में performance बहतर हो, यह तो already है ही, तो यह रखा हुआ है और बहुत अच्छे से होगा ही. ऐसा कुछ की रहता है. At least, I believe that from 90 to 90 percent, वो demolition की जरूरत नहीं परती है. और यही तो महावास्तु की खासियत है, कि बहुत चुट-चुटे सरलुपचारों से वास्तु के result मिल जाती है. तो अभी आप भी सीखोगे, तो आपको सब सबस्टा होगी, वो तोड़पोड की कोई जरूरत में. वास्तु क्या है? वास्तु, अगर सरल शब्दों में हम इसको एक्स्प्लेइन करना चाहें, तो वास्तु का अर्थ है वास्त करने योग्य स्थान. कैसी जगा, habitable places, suitable places, suitable का मतलब क्या है? जहां मेरा मन शांत रहे, मैं मॉटिवेटेड रहू, मेरा इसाथ थीक रहे, मेरी सोच थीक रहे, कहीं overthinking, मेरा time-wastement करें, unproductive overthinking, क्या ऐसा environment design करना possible है? उस environment की जो rule book है उसको वासुशासर कहने है. और इसका जो मूल मंतर है, जो मूल हम कहेंगे कि फंडा क्या है? तो इसका फंडा है कि जीवन के जितने भी संदर्व हैं, हमरे यहां उन्हें सोला कलाओं से जीना कहते हैं, और वो जो सोला संदर्व हैं जीवन के, यानि जीवन का कोई भी पक्ष क्यूं न हो, वो किसी ना किसी संदर्व में बांटा जाता है वासुशासर में, और वो 16 संद्रव में बांटा जाता है। कैसा वातावर निर्मान करें, उसकी जो रूल बुक है, उसको वास्तुशासर कहते हैं, और उसका मूल सिधान्त ये है, कि किस दिशा में कौन सी गतिविधी, कौन सी यूटिलिटी, कौन सा डेकॉरेशन का समान रखा हुआ है, और वो किस प्रकार से वहां पर रहने वालों की सोच पर, वैभार पर, उनकी प्रोडक्टिविटी पर, उनकी लाइफ में जो प्रफॉर्मेंस है, उस पर और उनकी इमोशनल स्टेबिलिटी पर, वो क्या इंपेक्ट डाल रही हैं चीजें, उसके अध्यन को वास्तुशासर कहते हैं,